नेक्स्ट है बच्चों Divisibility by 5। अब ध्यान दें बच्चों, देखिए कोई नंबर 5 से तब डिविजिबल होता है जब उसके यूनिट प्लेस पे, ध्यान से सुनिएगा, जब उसके यूनिट प्लेस पे यानी कि वंस डिजिट जो होती है उसकी या तो जीरो हो जाए और, और का मतलब या तो, हिंदी में लिख दे रहा हूं समझ जाना, फील आएगा, या तो, सुन लो ध्यान से, अगर जीरो आ जाए यूनिट प्लेस पे तब भी वो 5 से डिवाइड हो जाता है और रिमाइंडर जीरो आता है, और अगर यूनिट प्लेस पे 5 आ जाए, जीरो आ जाए या 5 आ जाए, दोनों में से कुछ भी आ जाए, ठीक, जीरो आ जाए तब भी 5 से डिवाइड हो जाएगा, 5 आ जाए तब भी 5 से डिवाइड हो जाएगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। ओके, या तो जीरो से या तो 5 से, सॉरी या तो जीरो देखना है आपको यूनिट प्लेस पे या तो 5 देखना है, ठीक है ना। चलो अब मैं आपको नंबर दे रहा हूं, जैसे कि बच्चों मैंने आपको नंबर दिया 625, ठीक। अब देखो यूनिट प्लेस पे क्या आ रहा है, 5 आ रहा है, ये देखिए यूनिट प्लेस या वंस डिजिट आप देख सकते हो इसकी वंस प्लेस पे, ठीक। तो इसकी ये भी बहुत आसान रूल है, सभी बच्चों को आता होगा। वंस डिजिट इसकी 5 है तो ये 5 से डिविजिबल हो जाएगा, ठीक। इसी तरीके से मान लीजिए मैंने आपको दिया बच्चों नंबर 5 2 4 और 0। अब यूनिट प्लेस पे क्या आ रहा है बच्चों, ध्यान से चेक करो, 0 आ रहा है, ठीक। तो सुनो ये 10 से तो डिविजिबल है, यस सर, यूनिट प्लेस पे 10 आ रहा है ना, ठीक। तो ये 10 से डिविजिबल तो है, तो वो तो बात है, ये 5 से भी डिविजिबल है। और एक बात बताऊं, ध्यान से सुनो, देखो बच्चों 10 का फैक्टर होता है ना कौन, 5, ये आपको पता है। 10 को आप 2 इंटू फाइव लिख सकते हो, 10 को आप क्या लिख सकते हो, 2 इंटू फाइव। तो 10 क्या है आपका, 5 का फैक्टर, सॉरी 5 क्या है, 10 का फैक्टर है, 5 क्या है, 10 का फैक्टर है। ये क्या बात बता दी सर, इसका मतलब ये बता दिया मैंने सर कि 10 को 5 डिवाइड कर देता है, यस सर, 10 को 5 डिवाइड कर देता है भाई, 5 टू द 10 होता है, ठीक है ना। तो अगर मतलब 10 का जो फैक्टर होगा ना, तो 10 जिस नंबर को डिवाइड कर रहा है, अभी आगे चल के आपको पढ़ाएंगे एनसीईआरटी में रूल, ठीक है, मतलब इसको जो नंबर डिवाइड कर रहा है, कौन कर रहा था इसको, 10 कर रहा था, यस सर। तो 10 के जितने भी फैक्टर होंगे ना वो इसको डिवाइड करेंगे। 10 के दो फैक्टर हैं, 2 और 5, तो 2 भी इसको डिवाइड करेगा, 5 भी, वो अलग बात है। अभी आप बस 5 के Divisibility रूल पे कॉन्सेंट्रेट करो बच्चों। बस मैंने सवाल ये पूछा है आपसे क्या कि क्या ये 5 से डिविजिबल होगा, यस सर, क्योंकि सर 5 से डिविजिबल वो नंबर होते हैं जिनके यूनिट प्लेस पे या तो 5 आ जाए या तो 0, तो 0 आ तो रहा है, तो ये 5 से डिविजिबल हो जाएगा, ठीक है स्टूडेंट्स। अब आइए मैं आपको दिखा भी देता हूं करके। चलो 625 के यूनिट प्लेस पे क्या है, 5 है, तो क्या ये 5 से डिविजिबल है, चलो देखते हैं। 5 वन ज़ा 5, रिमाइंडर 0 आना चाहिए भाई, 6 माइनस 5 1 और 2, ठीक, 5 2 ज़ा क्या हो जाएगा 10, यहाँ बचेगा 2 माइनस 0 2, और यहाँ से 5 कॉपी किया, 5 5 ज़ा कितना होता है बताइए, 25, और रिमाइंडर आ गया कितना 0, ठीक है ना। तो कितना आ रहा है क्वेश्चन 125, रिमाइंडर हो गया 0, ये 5 से डिविजिबल है। इस नंबर को देखो क्या नंबर है आपके पास? 5 2 4 0। चलिए देखते हैं क्या हालत है इसकी। 5 से किया तो 5 वन ज़ा कितना होता है? 5 होता है, ठीक। 5 माइनस 5, यहाँ कुछ नहीं बचेगा, यहाँ से 2 कॉपी किया। अब देखो 5 की टेबल ऐसी पढ़ो कि या तो 2 आ जाए या तो 2 से छोटा आ जाए। अगर आप मेरे चैनल को, हमारे चैनल को, हमारे सबके चैनल को फॉलो करते हैं तो आपको पता होगा मैंने बताया था कि 5 वन ज़ा, कई बार बता चुका हूँ ये वाला डिवाइड आपको, 5 वन ज़ा क्या होता है? 5, जो कि 2 से बड़ा हो जाएगा। तो आप 5 वन ज़ा 5 नहीं कर सकते हो यहाँ ना, आपको रिवर्स ऑर्डर में टेबल चलनी पड़ेगी, यानी कि 5 जीरो ज़ा आपको 0 करना पड़ेगा। 5 जीरो ज़ा कितना होता है? 0, सही है ना। तो ऐसी कंडीशन में जब नंबर यहाँ छोटा होता है काफी, तो हमें 5 की टेबल ऐसी पढ़नी है कि या तो 2 आ जाए या तो 2 से छोटा। तो 5 जीरो ज़ा कितना होता है? 0। अब 0 तो 2 से छोटा है ना, तो 2 माइनस 0 2, और यहाँ से 4 कॉपी करेंगे, ठीक। 5 4 ज़ा कितना होता है? 20। अब 4 कॉपी करोगे यहाँ से, ठीक। तो आप देख सकते हो उसको क्या हालत है इसकी। ओके, इसको थोड़ा सा शिफ्ट कर लेते हैं। अब आप देख सकते हैं स्टूडेंट्स यहाँ पर, ठीक। तो क्या हो जाएगा? <clears throat> 4 माइनस 0 4 और 2 माइनस 2 कुछ नहीं बचेगा। अब यहाँ से आपने 0 कॉपी कर लिया, 5 एट ज़ा कितना होता है बताइए? 40 होता है। ये लीजिए, रिमाइंडर कितना आ गया आपका? 0 आ गया, ठीक है ना। तो देख लो ये 5 से डिविजिबल है, ठीक। अब कुछ क्वेश्चंस आपको देते हैं और आपको बताना है कि विदाउट डिवाइड किए हुए आपको बताना है ना कि वो 5 से डिविजिबल है कि नहीं है, ठीक है स्टूडेंट्स। चलो नंबर है मेरे पास 5 2 3 6 7 5 9 5, ओके, 6 2 3 5 0 1 0, और नंबर है 2 7 9 5 5 5 7। चलो बस इतना ही काफी आपका, ठीक है ना। चलो बताओ क्या 523 5 से डिविजिबल है? नो सर, क्योंकि सर इसका जो यूनिट प्लेस है, यूनिट प्लेस पे ना तो 0 आ रहा है ना 5, 0 या 5 में से कुछ आ जाता तो बात बन जाती, यहाँ तो 3 आ रहा है, ये 5 से डिविजिबल नहीं है, क्रॉस कर देंगे। यहाँ यूनिट प्लेस पे 5 आ रहा है, या तो 5 आ जाए या तो 0, दोनों आ जाए तब भी, दोनों में से कुछ भी आ जाए, है ना, तो वो 5 से डिविजिबल हो जाता है। अब यहाँ यूनिट प्लेस पे क्या आ रहा है? 5 आ रहा है, तो इसका मतलब ये वाला जो नंबर है ये क्या है, ये 5 से डिविजिबल हो गया, ठीक। उसके बाद नेक्स्ट नंबर देखिए, यहाँ यूनिट प्लेस पे क्या आ रहा है? 0, ठीक, तो ये भी 5 से क्या है, डिविजिबल है। मैंने आपको बताया ना यूनिट प्लेस पे या तो 5 आ जाए या तो 0, दोनों में से कुछ भी आ जाए चलेगा, ठीक। अच्छा एक चीज और ध्यान दो, यहाँ यूनिट प्लेस पे 5 आ रहा है, क्या ये 10 से डिविजिबल है? नहीं, 10 से Divisibility का तो एक ही रूल है कि यूनिट प्लेस पे क्या आ जाए, 0, बस 0 के अलावा कुछ आना नहीं चाहिए, ठीक है ना। सो ये भी आपका डिविजिबल हो गया, जो डिविजिबल हो जा रहा है उसको मैंने बॉक्स में बंद करके टिक लगा दिया है, ठीक। चलो क्या ये नंबर 5 से डिविजिबल होगा? नहीं सर, यहाँ तो बहुत सारे 5 आ रहे हैं, उससे मतलब नहीं, आपको यूनिट प्लेस पे देखना है, पीछे से फर्स्ट नंबर यूनिट प्लेस पे तो 7 आ रहा है, या तो 5 आता है या तो 0 आता है, दोनों में से कुछ नहीं आ रहा है, तो ये 5 से डिविजिबल नहीं है। ओके स्टूडेंट्स, तो बहुत आसान है 5 का Divisibility रूल।